Hello guys, welcome to University Update. यहाँ मिलेगी आपको ड्यू के हर कोने कोने की अपडेट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको टाइमली मिल सके। गाइस, CUET 2024 का आंसर की चैलेंज का ऑप्शन आ चुका है, लेकिन वो आपका रिजल्ट नहीं है। आपका फाइनल रिजल्ट की डेट क्या है अभी आपको पता भी नहीं होगी, आपने देखा भी नहीं होगा, ना किसी यूट्यूबर ने बताया होगा, ठीक है। तो रिजल्ट कब आएगा और क्या आप री CUET दे सकते हो, आप दोबारा से CUET एग्ज़ाम दे सकते हो यूजी के बच्चे। आपका स्कोर कार्ड कब आएगा, नॉर्मलाइजेशन स्कोर के बाद जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर जिसे बोलते हैं हम, वो फाइनल स्कोर कब आएगा, उसकी रिजल्ट कब है, ठीक है, वो सारी चीज़ें डिस्कस करूंगा। आप दे सकते हो या नहीं एग्ज़ाम, आपको वो भी डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। और DELHI UNIVERSITY में एडमिशन लेने के लिए एक प्रेफरेंस शीट लगती होगी आपको, आपको पता होगा, अभी तक तो पता चल गया होगा, और अगर आपको नहीं पता चला तो भाई ये आपकी गलती है। तो पता चल गया होगा। उसमें ना पुराने मेथड और नए मेथड के बारे में डिस्कस करूंगा सारी चीज़ें डिटेल में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज आप इतने प्रॉब्लम में हो ना, सोचो उन बच्चों का जिनके पास मेरी वीडियो नहीं जा पाती और वो किसी एक्स वाई जेड यूट्यूबर की वीडियो देख लेते हैं और गाइस वो मिसगाइड हो जाते हैं। तो गाइस उन बच्चों के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ताकि मेरी आवाज़ हर घर तक पहुंच सके और हर बच्चे को पता चले कि आज भी यूट्यूबर है जो बच्चों की जेन्युइनली और फ्री में हेल्प करता है। तो सबसे पहले मैं आपको nta की वेबसाइट पे ले चलना चाहूँगा। देखो ये nta की वेबसाइट है, ध्यान से देख लो guys, finally it is out. जो मैंने बोला था आंसर की कि आपकी रिलीज़ आ जाएगी। अब देखो कई चीज़ें, एक मिथ को बस्ट करना चाहूँगा। सबसे पहले इस चीज़ को मैं बोलना चाहूँगा, मैं बोलना तो नहीं चाहता था इस वीडियो में, लेकिन बोलूँगा ज़रूर। देखो ये मेरा चैनल है, इसमें वीडियो मैं रिलीज़ करता हूँ, ठीक है, कट ऑफ वट ऑफ सारी चीज़ें बताता हूँ। ये मेरी 5 दिन पहले एक वीडियो आई थी जिसमें मैंने बोला था, सिर्फ 2000 बच्चों ने देखा था उस वीडियो को। देखो 2.2 के आया है व्यूज़ उस पर, और सिर्फ 2000 बच्चों ने देखा था। और जो मैंने बोला था उसमें कि आपकी आंसर की 3 से 4 दिन के अंदर रिलीज़ हो जाएगी, और वही चीज़ हुआ, 3 से 4 दिन के अंदर रिलीज़ हो गई। अलग-अलग यूट्यूब प्लेटफॉर्म्स, बड़े-बड़े यूट्यूब प्लेटफॉर्म्स बोल रहे थे 15 तारीख को आएगा, अभी तो 10 के बाद लेट हो जाएगा, डिले हो जाएगा, फलाना हो जाएगा, ढिमकाना हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ, आ गई ना। अब जो डेट बताऊंगा फाइनल डेट रिजल्ट की, वो भी एग्जैक्ट होगी, एग्जैक्ट। मैंने कहा यूनिवर्सिटी अपडेट सिर्फ अपने श्योरिटी और करेक्ट कंटेंट के लिए जाना जाता है। ये चैनल उठ के छोटे से उठ के ऊपर धीरे धीरे इसीलिए बढ़ रहा है क्योंकि हम जो चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, मैं मतलब हम तो मेरी कोई टीम नहीं है, मैं जो चीज़ प्रोवाइड कर रहा हूँ वो बहुत ही ज़्यादा लेजिट है और टू द पॉइंट और एक्यूरेट है। होता है मेरी वीडियोस थोड़ी लंबी हो जाती हैं बिकॉज बोलना ज़रूरी है, कुछ बच्चे नहीं समझते यार, कुछ बच्चे समझ जाते हैं जल्दी, लेकिन कुछ बच्चे नहीं समझते जल्दी, इसलिए मुझे करना पड़ता है, बोलना पड़ता है। तो ये चीज़ मुझे बोलनी थी, बस बोल दी। अब बात करते हैं जो आपका CUET का आंसर किया है, देखो ये स्क्रीन पे देख सकते हो, 7 जुलाई से 9 जुलाई तक के इसका पूरा प्रोग्राम है। ये लोग अपना करते रहेंगे, कोई आंसर लड़ाई भिड़ाई होगी कि भाई मेरा सही तेरा गलत, ऐसे करेंगे तो 9 जुलाई तक ये काम हो जाएगा। लेकिन 9 जुलाई के बाद रिजल्ट नहीं आएगा आपका। 9 जुलाई के बाद कहीं आप सोच के बैठे हो रिजल्ट नहीं आने वाला, रिजल्ट आएगा एक्चुअली कब वो बताता हूँ। देखो देखो ये नोटिस है गाइस, ये नोटिस nta, उसी नोटिस में नीचे जब जाओगे स्क्रॉल करके ना, तो nta ने एक बात लिखी है, NTA is also addressing the public grievances received regarding the examination exam conducted for CUET 2024 received up to 30th June 2024। जिस बच्चे ने कोई भी प्रॉब्लम जो हुई थी और आपने CUET को मेल किया था, ठीक है, कि आप या CUET NTA से मेल किया था, आपने कोई भी बात करी थी कि सर मेरा ये प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मेरा CUET ख़राब गया था, तो उन बच्चों का दोबारा से CUET एग्ज़ाम करवाने का डेट निकल चुका है, ठीक है। और वो क्या डेट है? वो 15 जुलाई से 19 जुलाई के बीच में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका, जो आपको मिलेगा। अब इसमें कम से कम मिनिमम से मिनिमम 1000 से 2000 बच्चे तो आने ही आने हैं, जो बच्चे मतलब जिनको प्रॉब्लम हुई थी। तो आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो आएगा 20 जुलाई, 21 जुलाई या 22 जुलाई, इन तीन डेट में से रिलीज फाइनल 100% हो जाएगा, ठीक है, जो फाइनल रिजल्ट आएगा। डिले होगा आपका रिजल्ट, और ये कंफर्म न्यूज़ है, इसमें कोई दो राय वाली तो बात ही नहीं है, ठीक है, ये बात याद रखना। और जो बच्चों को अब याद आया है कि हमारे तो nta में हमारे साथ बुरा हो गया था, फलाना हो गया था, ढिमकाना हो गया था, वो बच्चे अब दोबारा CUET री, री, री CUET के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, या वो nta से बात नहीं कर सकते। आप बात कर लो जाके उनसे, अगर वो अलाउ करें तो कर लें भाई, नहीं तो ग्रीवांसेस वो 30 जून से पहले वाले बच्चों का ही ले रहे हैं बस। अब गाइस मैं कुछ बात करना चाहता हूँ जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, यहाँ से वो ध्यान से सुन लो मेरी बात। देखो, दिल्ली विश्वविद्यालय में सबसे पहली चॉइस होती है बच्चों के लिए जाने का। दिल्ली विश्वविद्यालय में आप जाना चाहते होगे, आपने अलग-अलग यूट्यूबर से एक प्रेफरेंस शीट डाउनलोड करी होगी, पता होगा आपको प्रेफरेंस शीट क्या होती है। प्रेफरेंस शीट एक ऐसी चीज़ होती है जो दिल्ली विश्वविद्यालय में एडमिशन लेने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है। अगर ये नहीं हुई, ये गलत फिल कर दी या इसमें कुछ सही गलत करा, तो आपके कितने भी नंबर हो, 800 में से 800 फिल करिए नंबर हो और सिर्फ आपने एक ही कॉलेज फिल किया हो और अदर कॉलेजेस फिल नहीं किए या कोर्स ही फिल नहीं किया, ऐसे ही सबमिट कर दी बिना उसके, तो आपकी सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, याद रखना ये बात।
और ये बहुत चीज़ें इंपॉर्टेंट है। अब आपने क्या करा होगा, कई बच्चों को जिनको पता होगा उस उन बच्चों ने क्या होगा, normal normal preference sheet download कर ली होगी, जो एक पुराने मेथड से, एक पुराने आ, आ, बाबा आदम के ज़माने वाला मेथड है। जैसे कि ये देखो, इसमें उन लोगों ने क्या करा होगा, ऐसे कॉलेज लिस्ट बना दी होगी कि दी होगी आपको, एक या पैसे लिए होंगे आपसे या फ्री में दी होगी, ऐसी लिस्ट बना के दे दी होगी कि भाई आप ये कि ये कॉलेज अच्छा है, ये कॉलेज अच्छा है, ये कॉलेज ऐसा है वैसा है, इसको ऐसे लिस्ट बना के आप ऐसे भर देना। तो अगर ऐसी लिस्ट आपके पास है तो ये लिस्ट बेकार है, ओल्ड है और ये पुराने ज़माने की टेक्निक है। जो नई चीज़ चली है, न्यू मेथड जो आया है, वो सिर्फ मेरे चैनल पे आपको मिलेगा और शायद ही कोई यूट्यूबर इतना एनालिसिस कर रहा होगा, क्योंकि बच्चों की केयर किसी को नहीं है। जो न्यू और एडवांस मेथड है उसमें क्या होगा, आपके कंबाइंड कोर्सेज होंगे जिसे मिक्स्ड प्रेफरेंस शीट बोलते हैं। यहाँ पे आगे लिख देता हूं मैं, मिक्स्ड प्रेफरेंस प्रेफरेंस शीट, ठीक है, इसे हम बोलते हैं मिक्स्ड प्रेफरेंस शीट। इसमें क्या क्या होता है, इस प्रेफरेंस शीट को मैंने डिवाइड क्या किया है, देखो इस प्रेफरेंस शीट को मैंने डिवाइड किया है अपग्रेड सेक्शन में, सिलेक्शन सेक्शन में और बैकअप प्रेफरेंस शीट में, ठीक है। इस इन तीन सेक्शंस में डिवाइड क्यों किया है, मिक्स्ड का मतलब आपने शायद समझा नहीं होगा, पहले मैं मिक्स्ड का समझा देता हूं मतलब। देखो मिक्स्ड का मतलब क्या होता है, मिक्स्ड का ऐसी आपके पास प्रेफरेंस शीट होगी नॉर्मल, ठीक है, लेकिन मिक्स्ड जो होती है वो ऐसी होती है भाई। देखो जैसे ये कॉलेज है, इसके ऑनर्स के भी कोर्सेज मिक्स ऑन मिक्स हैं, इसके साथ इंग्लिश ऑनर्स लेना था तो बीए प्रोग्राम के भी मिरांडा हाउस के मिक्स प्रेफरेंस शीट के कोर्सेज यहाँ पे लोडेड है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो ऐसी प्रेफरेंस शीट, इसे बोलते हैं मिक्स्ड प्रेफरेंस शीट। ये नहीं होगी, पक्का नहीं होगी आपके पास ये हंड्रेड परसेंट है ना। अब बात करता हूं जो कि सेकंड है अपग्रेड सेक्शन, सिलेक्शन सेक्शन और बैक बैकअप प्रेफरेंस। इसमें क्या होता है, एक बच्चा जो प्रेफरेंस शीट बनाता है वो सिर्फ प्रेफरेंस शीट उन कॉलेजेस की बनाता है जिसमें उसका सिलेक्शन होने वाला है। वो अपग्रेड की सोचता नहीं है, वो बैकअप के लिए सोचता नहीं है। लेकिन मेरी प्रेफरेंस शीट में ये दोनों चीज़ें आपके लिए अवेलेबल होंगी, जिसमें आप अपग्रेड के लिए भी कॉलेजेस लिस्ट में रहेंगे और बैकअप के लिए भी। उसमें कुछ और इसमें कुछ हिडन कोर्सेज होते हैं। गाइज हिडन कोर्सेज क्या होते हैं वो मैं बताता हूँ। देखो ये लिस्ट मेरे पास रेडी है, इसी से आपकी प्रेफरेंस शीट बना के मुझे देनी है, बस सिंपल। और ये मैंने कुल सत्रह से अट्ठारह दिन में ये रेडी किया है ये डेटा। अब अब क्या हिडन कोर्सेज क्या होते हैं, जैसे मुझे इंग्लिश लेना था डीयू के किसी भी कॉलेज में, मुझे नहीं मिल रहा, मेरे कम नंबर हैं, लेकिन ये वाला जो कोर्स है, ये वाला कंप्यूटर एप्लीकेशन प्लस इंग्लिश, ये बच्चों को पता नहीं होगा, ये लिस्ट में वो ऐड नहीं करेंगे। इसे बोलते हैं हिडन कोर्स, इसे बोलते हैं हिडन कोर्स। जैसे ये इंग्लिश प्लस लिंग्विस्टिक राजधानी कॉलेज में है, इसे बोलते हैं हिडन कोर्स। ये है हिडन कोर्स, असली में हिडन कोर्स इसे बोलते हैं कि ये बच्चों को पता नहीं होता, ये लिस्ट में भरते नहीं है वो लोग, और ये काम का भी है, इससे आप जल, कम कट ऑफ में एडमिशन ले सकते हो जल्दी डीयू में। समझ में आया? इसे बोलते हैं हिडन कोर्स। तो ये कोर्स आपके में होगा और सारे कोर्सेज को कवर करूंगा, BA program, B com, B B L Ed, B B B A और बी एम एस और B S C, B S C program, सारी लिस्ट होगी, सारी की सारी। सिर्फ एक रेस्ट्रिक्शन होगी उसमें, सारी वीडियो जो मैं रिलीज़ करूंगा उसमें एक रेस्ट्रिक्शन होगी, वो सिर्फ सब्सक्राइबर ओनली के लिए मैं रिलीज़ करूंगा। मतलब अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो ही आपको वीडियो मिलने वाली है, वो दिखेगी वीडियो तभी, नहीं तो वो नहीं दिखेगी। अगर आपको डीयू में एडमिशन लेना है तो मेरी लिस्ट जो एडवांस मेथड से मैंने बनाई है वो आपके ज़्यादा काम आएगी एज़ कंपेयर टू पुराने ओल्ड ज़माने बादम, बाबा आदम के ज़माने वाला प्रेफरेंस शीट। अगर आप, आप बाबा आदम के ज़माने वाली प्रेफरेंस शीट्स के साथ जाना चाहते हो, if you believe your sources, very good, आप उसी के साथ जाओ। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपको मेरी प्रेफरेंस शीट के साथ जाओ, because जो मैंने टेक्निक न्यू इन्वेंट करी है, अब मेरी खुद की चैनल की बनाई हुई है, ये मैंने खुद से बनाई है, तो आप मेरे को सब्सक्राइब करो, आप मेरी वीडियो का वेट करो, आप मेरे Telegram Group में आओ, ठीक है। बहुत जल्दी ये वीडियो आपको मिल जाएगी, ठीक है। अभी मेरे चैनल पे प्रेफरेंस शीट के रिगार्डिंग बिल्कुल वीडियो नहीं रुकने वाली है, आती रहेंगी, आपको न्यूज़ मिलती रहेगी सारी, ठीक है। सारी चीज़ें कवर करिए वीडियो में, यही कुछ था वीडियो में। इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई क्वेरी हो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, और एक मेरा Telegram Group है उसको भी ज्वाइन।
ये गाइस हमारा Telegram Group है, इसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर आपको कोई भी क्वेरी आ रही है डीयू के किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, आप इसको ज्वाइन करिए। एंड अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद Telegram Group लोड नहीं होता तो क्योंकि इंडिया में टेलीग्राम ब्लॉक है, आप क्लिक करेंगे लिंक पे तो शायद लोड ना हो, तो एक काम करिएगा, टेलीग्राम इंस्टॉल करिए एंड उसके सर्च बार में लिखिए हमारे ग्रुप का नाम DELHI UNIVERSITY Reg and Sol। जो भी हमारी ग्रुप की पिक्चर लगी है आप टॉप पे देखेंगे, क्योंकि हमारा ग्रुप टॉप, टॉप में आ रहा है इस टाइम DELHI UNIVERSITY के, तो आप ज्वाइन करके क्वेरी पूछ सकते हैं अपनी वहाँ पे। अदर कोई क्वेरी होगी तो गाइस कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। एंड अगर यहाँ तक आपको वीडियो ज़रा सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो गाइस एक लाइक तो बनता है। एंड आपसे कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए या आपकी कोई इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.